तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ एक वाल मांट जो कि है रोटेट वाल मांट आप देख पार होंगे बहुत छोटा सा बहुत प्यारा सा डब्बा है यह और यह जो वाल मांट है दोस्तों यह 14 इंच का मोनिटर से लेकर आप 27 इंच तक के मोनिटर के लिए आप यूज में इसली ले सकते हैं कोई दिकत नहीं आएगा और बहुत अच्छा है इसकी बिल्ड क्वाल्टी भी काफिला जवाब है तो यहां पर आप देख पार होंगे लिखा हुआ यहां पर एलेडी एलसीडी और पी और यहां 14 से 27 इंच इसका दिये गया मोनिटर का सा बड़ा साइस का स्कूरू अगरा मिल जागा एक यह वाटर लेबल मिलता है और बॉक्स में और कुछ नहीं है चलिए साइड करता है यहां पर दोस्तों यह आपको मिल जागा कुछ माउंट की जो है साथ में एक वाटर लेबल मिलता है देखने के लिए कि आप इसे जब इस तरह का बड़ा स्कूरू आपको चाहिए होगा और इस तरह का बीट चाहिए होगा इसे माउंट करने के लिए तो यहां पर आपको दो मिल जाता है वासर जो दिया गिया है इस दोनों के लिए और चार छोटे-छोटे-छोटे वासर मिल जाएंगा और चार छोटे- तो हमें इस्कुरू टाइट करने का जगह मिलता जो वाल पे इस तरह से टाइट हो जाएगा और यहां पे आप मोनिटर अपना लगा लेंगे तो कुछ इस तरह से हो जाएगा इसमें आपको बैनिफिट हो जाएगा कि आप पूरा राइट के तरफ लेके जा सकते हैं पूरा आप लेके जा सकते हैं और अप एंड डाउन में आपको 15 डिगरी मिलेगा यहां पे छोटा से स्कुरू दिया हुआ है आप इसको लूज करेंगे इस तरह से इसको लूज जब कर लेंगे तो आप देख पार यहां पी इस तरह से मुमेंट कर रहा है तो यह नीचे कर सकते है और अगर आपको उपर करना है तो ऐसे उपर ले सकते हैं तो यह आपको 15 डिग्री तक अपन डाउन मिल जाएगा बट राइट और लेट आपको पूरा मिल जाता है और आप चाहें तो इससे मांट करने के बाद वाल से पूरा टच में रख सकते हैं इस तरह से मानली ज़े आपने वाल पर इसे टाइट किया और इस तरह से फोल्ड करके आप पूरा का पूरा इससे सटा भी सकते वाल में तो बिल्कुल जगव थोड़ा सा एकदम लेता है यह और यह इस तरह से वाल में टाइट हो जागा मोनीटर आ जाएगा बीच में आपका तीन से साले तीन इंच का डिफरेंस देखने को मिलेगा तो यह बहुत अच्छी चीज़ है दोस्तों तो आप देख पा रहे हैं इसकी जो साइज निकल का रही है यानि वाल से मोनीटर का जो दूरी रहेगा पूरा बारा इंच आरा नेट आप देख पा रहे हैं यहानि वाल से आपको एक फीट का यहाँ पर डिस्टेंस देखने को मिल जाता है जब भी इस वाल मांट का आप यूज करेंगे और काफी हेवी बेट है पूरा मैटल बॉडी में यह है अब देख पा रहे हैं इसमें किसी भी तरगा कोई डाउट नहीं है यह जो सिर्फ टाइट करने के लिए यह फाइवर का है तो यहाँ पर को दिखाउंगा और से किसी मॉनिटर को मांट करेंगे यहिए पहले से एक फिक स्प्लिट का जिस में जगा नहीं होता था मांट करने के लिए तो यह दूसरे इसे अपर और यहाँ पर हमें लगाना है यह कुछ दो Dar Destroy और बीट है इसके मदद से हम लोग यहाँ पर इसे लगाएंगे तो कैसे लगाएंगे चलिए वह मैं आपको दिखाता हूं तो दोस्तों यहाँ पर मैंने ड्रील बीट ले लिया है जो भी आप इस्क्रू यूज करेंगे उसके ठीकनेस के हिसाब से आप ड्रील का बीट लीज आप यहाँ पर ड्रील कर लीजेगा और ड्रील कीजेगा तो इस तरह से कूट जरूर नीचे लगा लीजेगा जिस बीचे करते हैं इससे फायदा यह होगा आपको कि यह जो डश्ट है आप देख पा रहे हैं यह डश्ट फैलेगा नहीं तो क्लीनिंग भी काफी अच्छी रहेगी आपको परिसानी में उठाना पड़ेगा आप देख रहे इतना सारा डश्ट निकला है अभी थोड़ा और निकलेगा और इस कूट डैवर की मदद से आप इस तरह से डश्ट इसका बाहर निकाल लीजेगा चले दोस्तों यह दोनों बीट है इसका हम लोग इसमें तो दोस्तों याद रहे यह थोड़ा टाइट ही रहे ताकि आपका इस्कूरू जब आप इसमें टाइट करें तो लूज ना हो तो आप देख रहे हैं यहां पर पर्फेक्ट बिल्कुल बैठा है यहां पर मैंने बीट लगा दिया अब इस कूट का काम खतम हो चुगा है इ पर यहां पर यहां पर दोस्ते एक बार मैं कंफर्म करूंगा वाटर लेवर लगा के जो मैं टाइट कर रहा हूं वह लेवल पर है कि नहीं तो आप देख पा रहे है जो बवल है वह एकदम सेंटर पर है अगर थोड़ा बहुत प्रोब्लम आती है तो हम लोग इससे साइड सेंटर पर है याने बिल्कुल सही लगा है इसे अफूल टाइट कर देंगा तो जोस्तों एक नट फूरा टाइट हो चुका है सगनेट को भी हम लोग यहां पर टाइट कर लेंगे फूल एक दम तो आपको एक चीज़ का बिल्कुल दिहान दखना कि जो भी स्कूरू आप इ इसमें जब मोनीटर टांगे तो उसके वजन से यह बाहर ना आजा है आप देख पा रहे हैं यहां पर यह बिल्कुल टाइट है कहीं से कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं आ रही है पूरा तरह से फिक्स कर दिया मैंने और एक बार कम्प्लिट टाइट करने इसे आप देखने की प्रिव फ्री ना भूम रहा हो इसकुरू आपका फ्री ना हो जैसे अभी मैं यहां पर टाइट कर रहा हूं तो यह अब नहीं घूम रहा है क्योंकि यह फाइनल फूल टाइट हो चुगा है अगर आपका इसकुरू फ्री हो जाता है तो आप उसे वापस खोले और यह जो मैंने अंदर में डाला था आप इस बीट को हाप कटिंग कर लें और इसकी हाप कटिंग को उसमें लगा के फिर टाइट करें ताकि जो आपका इसकुरू है वो कम्प्लीट टाइट हो क्योंकि बहुत बार होता आप कस्टमर के पास टांग तो देते हैं बड़ जब आप आते ह मेरे यहां बड़ा घ्राइट करना है मुझे इसमें तो पहले इस तरह से मैश साइड में घूमा ले रहा हूं और यहां पर देख रहें आप मैंने एक लगा दिया और यह अब लगा रहा हूं और आपको भिल्कुल ध्यान देना है दोस्तं जब भी आप मोनेटर को टाइट प्रट विसक्रीन प्रेसर ब्लकुल ना दे ऐसा में परने jego साइड में पये यहां पकड़ब से आप दूप्ल सब्सक्राइब चांस में अब और यह प्रेल्च कर दिया इस निए डॉत तो तो मोनेटर हमारा बिल्कूल टाइट हो चुका है यह स्कुरूप को आपको टाइट कर लेना है जितना भी अगर चाहें अगर आपको मुमेंट नहीं करना तो आप इसे फूल टाइट करके रख सकते हैं और मुमेंट करना तो आप लुगी रखेगा आप देख रहे हैं वी चोला पर इदम फिट आएगा तो दोस्तों आप देख रहे हैं पर 3-4 इंची का गया पर एकदम आपको मिलता है देखने के लिए तो इस तरह से आप लगा सकते हैं बाहर के तरफ निकाल के इसे पूरा इधर ले सकते हैं यूज में या फिर आपको इधर लेना है तो यह पूरा आपको रखना हो तो यह देखें बिल्कुल सीधा लगा हुए मोनिटर यह और चैनल के बराबर आया है आपन डाउन एकदम ही पर है बहुत इस तरह से लगा सकते हैं चले एक बार आउन भी करके इसको दिखाता हूं मैं आपको तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यह मोनि पर्चेस करना हो अगर आप चाहते हैं वह यह वाल माउंट को लेना तो आप नीचे दिए गया वाट्सप नंबर पर हमें वाट्सप कर सकते हैं अगर हमारे चैनल पर आप फर्स टाइम आए हैं फर्स बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सस्क्राइब जरू कर कर लिजेगा और दोस्तों बेल का इकॉन को प्रेस करना है आपको अलक उप्सन स्लेट करना है क्योंकि मैं स्री वाल माउंट ने बलकि बहुत ही डिफरेंट टैप के कैमरे और आईटी के प्रोडेक्ट वारे के बारे में आपको बताता रहता हूं और सेल आउट हमारा चलत है तो आपने वाट्सअब कर सकते हैं जो भी आपका रिक्वार्मेंट हो उसके लिए और चैनल को चेक आउट जुरू कर लिजेगा एक और चैनल है दोस्तों मेरा चैनल का दोस्तों पर आप जाके भी देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें आपको वहां भी मिल जाएंगी तो चलिए मिलता हम अगली वीडियो में नहे टॉपी के साथ तब तक लिए दीजा आजा थैंक्यू फॉर वाचिंग थैंक्यू